हाँ जी नमस्कार, स्वागत है आपका i-Magnus के प्लेटफॉर्म में। तो आज की जो क्लास है वो है कार्बन उत्सर्जन नियंत्रण के ऊपर। तो कार्बन उत्सर्जन क्या, इसको समझेंगे। इस नियंत्रण के लिए ब्राज़ील सरकार और फ्रांस के द्वारा जो प्रयास किए जा रहे हैं उन मुद्दों पर हम बात करेंगे। तो यहाँ पर हमें समझना है कि ब्राज़ील के द्वारा क्या प्रयास किए गए हैं और यहाँ पर फ्रांस सरकार के द्वारा कार्बन उत्सर्जन के नियंत्रण में क्या प्रयास किए गए हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर जो समाचार है, न्यूज़ है, वो देखेंगे। तो फ्रांस सरकार ने क्या किया है, पेरिस से तीन नज़दीकी शहरों में फ्लाइट बंद कर दी। अब आप कहेंगे कि सर फ्लाइट बंद करने से कार्बन उत्सर्जन का क्या लेना देना, बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णय लिया गया है यहाँ पर। तो फ्लाइट के बंद होने से, तो फ्लाइट से जो कार्बन उत्सर्जन होता है, तो पेरिस से जो फ्लाइटें पास के राज्यों में चलती थी, उसके जो पास के क्षेत्रों में, शहरों में जो फ्लाइट चलती थी, अगर उन फ्लाइट पर नियंत्रण लगा दिया जाए और ट्रेन के द्वारा, ब्रिटिश फ्रांस सरकार का कहना था अगर हम फ्लाइट की जगह ट्रेन का प्रयोग करें तो कार्बन उत्सर्जन को कम किया जा सकता है। उसी प्रकार यहाँ पर हम देखेंगे ब्राज़ील सरकार के द्वारा क्या किया जा रहा है। ब्राज़ील builds a ring of carbon dioxide to simulate climate changes in Amazon. तो अमेजन जो वर्षावन है, जिन्हें अमेजन वर्षावन के नाम से जाना जाता है, अमेजन बेसिन के नाम से जाना जाता है, उन वर्षावनों में क्या किए जा रहे हैं, कुछ टावर का निर्माण किया जा रहा है जो क्या कहलाते हैं आर के कार्बन डाइऑक्साइड रिंग के रूप में जाने जाएंगे। तो इस तरीके से आप देखेंगे कि कार्बन उत्सर्जन को नियंत्रण करने के प्रयास किए जा रहे हैं। एक प्रयास किया जा रहा है फ्रांस सरकार के द्वारा अपनी फ्लाइट को रोककर उसकी जगह ट्रेनों का प्रयोग करके, और दूसरा यहाँ पर किया जा रहा है अमेजन के जो वर्षावन है, इन वर्षावनों में कार्बन रिंगों का निर्माण करके। लास्ट ईयर भी हमने ये खबर आई हुई थी कि अमेजन के वर्षावन धीरे धीरे जो कार्बन सिंकिंग का काम करते हैं, तो वर्ल्ड में सबसे बड़ा कार्बन सिंकिंग कहा जाता है अमेजन के वर्षावनों को। लेकिन पिछले साल जो न्यूज़ थी उसमें ये कहा गया था कि अमेजन वर्षावनों में कार्बन को अवशोषित करने की मात्रा में कमी आती जा रही है। उसी कमी के कारण ही यहाँ पर नया फैसला लिया गया कि यहाँ पर कार्बन सिंकिंग के लिए रिंग बनाए जाएंगे जिससे कार्बन के उत्सर्जन में कमी आए। तो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में यहाँ पर कमी की जा रही है। और भी कई न्यूजें आप डेली देखते रहते हैं, खबरों में बनी रहती हैं। इसमें कार्बन क्या है, तो कार्बन उत्सर्जन या फुटप्रिंट से तात्पर्य किसी एक संस्था या व्यक्ति द्वारा की गई कार्बन उत्सर्जन की मात्रा है। तो कार्बन व्यक्ति या किसी संस्था के द्वारा जितना कार्बन का उत्सर्जन किया जाता है उसी को क्या कहा जाता है, कार्बन उत्सर्जन या फुटप्रिंट। कार्बन डाइऑक्साइड या इन्हें ग्रीन हाउस गैसों के नाम से जाना जाता है। ग्रीन हाउस गैसों के प्रति व्यक्ति या प्रति औद्योगिक, मतलब यहां पर जो बात की गई थी कि व्यक्ति के हिसाब से या औद्योगिक के हिसाब से, चाहे वो व्यक्ति हो चाहे संस्था या उद्योग, औद्योगिक इकाई उत्सर्जन की मात्रा को उस व्यक्ति या औद्योगिक इकाई का कार्बन फुटप्रिंट कहा जाता है। तो अगर कोई व्यक्ति जितनी प्रतिशत मात्रा में कार्बन का उत्सर्जन करता है या जितनी मात्रा में कोई संस्था या कोई उद्योग कार्बन का उत्सर्जन करता है, उसे कहा जाता है कार्बन फुटप्रिंट। और कार्बन उत्सर्जन में कार्बन डाइऑक्साइड, जिसमें ग्रीन हाउस गैसों को शामिल किया जाता है, जो बड़ा ही चिंता का विषय बना हुआ है। इन चीजों में अगर हम देखें तो अलग-अलग देशों में कार्बन उत्सर्जन का परसेंटेज आप देख सकते हैं। सबसे ज्यादा सऊदी अरब में यहाँ पर कार्बन उत्सर्जन का परसेंटेज हम देखेंगे। इसके अलावा यहाँ पर हम समझेंगे अब कि कार्बन उत्सर्जन में जो अमेजन, लास्ट में अमेजन के जंगलों में आग भी लग गई थी, काफी क्षेत्र क्या था इस आग की चपेट में आने के कारण, ठीक है ना। और यहाँ पर एक चीज आप जानते हैं कि अमेजन जो वर्षा वन है, अमेजन जो वन है, अमेजन वनों को ही वर्षा वन की संज्ञा दी जाती है। इन्हीं वनों को विश्व के फेफड़े कहा जाता है, विश्व के लंग्स। लंग्स का काम क्या होता है? ऑक्सीजन प्रदान करना। उसी प्रकार वर्ल्ड में सबसे ज्यादा 25% से भी ज्यादा ऑक्सीजन हमें कौन प्रदान कर देते हैं, और ऑक्सीजन प्रदान करने के साथ साथ कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण भी करते हैं। इसलिए इनको क्या कहा जाता है? विश्व के फेफड़े एवं वर्षा वन की संज्ञा दी जाती है। अब यहाँ पर हमें यह समझना है कि ये अमेजन जो पूरा वर्षावन का क्षेत्र है, इसी अमेजन वर्षावन में जो एक प्रमुख नदी है वो है अमेजन नदी। तो हमें अमेजन वर्षावनों के साथ साथ यहाँ पर पूरा अमेजन नदी बेसिन के बारे में समझना होगा कि अमेजन नदी बेसिन क्या है और अमेजन नदी बेसिन में कौन-कौन सी सहायक नदियां हैं और क्या इसका क्षेत्र है। तो यहाँ पर सामान्यतः अगर हम देखें यहाँ पर तो ये पूरे का पूरा जो ब्राजील का क्षेत्र है, तो ब्राजील के उत्तर में, ब्राजील के उत्तर में यहाँ पर पूरे का पूरा एक पठारी क्षेत्र जिसको कहा जाता है गुआना उच्च भूमि। गुआना उच्च भूमि के अलावा अगर देखा जाए इस साइड अगर हम जाते हैं, इसके दक्षिण पूर्वी हिस्से पर अगर हम जाते हैं तो यहाँ पर मिलती है ब्राजीलियन उच्च भूमि, ब्राजीलियन उच्च भूमि। तो एक तरफ तो ये पूरे का पूरा अमेजन बेसिन उत्तर में किससे घिरा हुआ है? गुआना उच्च भूमि से घिरा हुआ है। दक्षिण में ये, या हम ये कह सकते हैं दक्षिण पूर्व में पूरे का पूरा ब्राजीलियन उच्च भूमि से घिरा हुआ है। और इसके पश्चिमी हिस्से पर, इसके पश्चिमी हिस्से पर अगर हम जाएं तो पश्चिमी हिस्से पर पूरे का पूरा एंडीज पर्वत श्रेणी मिलती है। तो एंडीज पर्वत श्रेणी। तो अब आप देख सकते हैं कि ये एक कटोरे की नुमा आकृति का शेप होता है, बेसिन का निर्माण करता है।
तो बेसिन का मतलब हो गया कि ये चारों तरफ ही ऊंचे भागों से घिरा हुआ है, तो चारों तरफ का अगर भाग ऊंचा हो जाता है तो बीच का भाग कैसा हो जाएगा, धसा हुआ। इसलिए विश्व में सबसे बड़ा बेसिन होने का कारण क्या है, इसके चारों ओर की भू स्थलाकृति। तो किसी भी बेसिन का निर्धारण, किसी भी अपवाह तंत्र का निर्धारण वहां की स्थलाकृतियों के द्वारा किया जाता है। तो यहाँ की स्थलाकृतियों की अगर हम बात करें, सारी चीजें उत्तर में गोयना उच्च भूमि, पश्चिम में एंडीज पर्वत और इधर ब्राजीलियन, इसलिए ये सबसे बड़ा बेसिन बनता है। और विश्व में सबसे अधिक नदियां, सबसे अधिक सहायक नदियों की बात करें तो इसी अमेजन बेसिन में क्या मिलती हैं, सबसे अधिक सहायक नदियों का तंत्र है। सबसे अधिक सहायक, सबसे अधिक सहायक नदियां यहां पर मिलती हैं। अब इसके कुछ कारण हैं। तो कोई भी तंत्र इतना बड़ा कैसे हो सकता है कि उसमें विश्व में सबसे अधिक सहायक नदियां हों, सबसे बड़ा बेसिन आपका निर्धारित हो जाए, तो इसके पीछे मुख्यतः दो कारण होते हैं। पहला कारण हो सकता है तो कोई भी बड़ा बेसिन अगर बनता है उसके पीछे का पहला कारण हो सकता है वर्षा और एक कारण हो सकता है स्थलाकृति। तो यहां पर दोनों ही चीजें आपको पॉजिटिव फॉर्म में मिलती हैं। अगर स्थलाकृतियों की बात करें तो आप देख चुके हैं कि इसके चारों ओर किस प्रकार की स्थलाकृतियां मिलती हैं। और अगर वर्षा की बात करें तो वर्षा में आप जानते हैं कि पूरे का पूरा जो अमेजन क्षेत्र है ये किस क्षेत्र में है, विषुवतीय रेखा के क्षेत्र के अंतर्गत है। तो यहां से ही होकर निकलती है विषुवत रेखा। तो विषुवतीय रेखा क्षेत्रों में स्थित होने के कारण यहां पर विश्व में सबसे अधिक वर्षा भी होती है। तो विश्व में सबसे अधिक वर्षा होने के कारण और चारों तरफ से उच्च भूमियों से घिरा होने के कारण अमेजन बेसिन विश्व का सबसे बड़ा नदी बेसिन और सबसे बड़े वर्षा वनों के रूप में जाना जाता है। विश्व में सबसे अधिक सहायक नदियों का तंत्र भी किसे कहेंगे हम, अमेजन नदी बेसिन को कहेंगे। बाकी इसको डिटेल से पढ़ेंगे। अमेजन नदी बेसिन में कुछ छोटी-छोटी सहायक नदियों के बारे में पढ़ा जाएगा और कुछ लेफ्ट साइड से मिलने वाली नदियों के बारे में पढ़ेंगे, कुछ राइट साइड से मिलने वाली नदियों के बारे में पढ़ेंगे। ब्राजील की अगर हम बात की जाए तो ब्राजील के प्रेसिडेंट लुला डी सिल्वा को याद रखेंगे, ठीक है। ब्राजील के बारे में देखो मैं अभी नहीं पढ़ा रहा हूं, ब्राजील के बारे पर हमारा टारगेट नहीं, हम टारगेट कर रहे हैं अमेजन बेसिन या अमेजन वर्षा वन को, लेकिन इतना जान लेना है कि ब्राजील के प्रेसिडेंट कौन है, कैपिटल ब्राजील की सभी को पता ही है, ब्राजीलिया इसकी राजधानी है। बाकी कभी ब्राजील पर मौका आएगा क्लास का तो हम ब्राजील के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। यहां पर मैंने आपको अमेजन नदी के बारे में बताया, तो अमेजन विश्व की सबसे बड़े अपवाह तंत्र में शामिल है। अमेजन नदी के अगर हम उद्गम की बात करें तो मैंने कहा था कि इसके पश्चिमी हिस्से पर क्या स्थित है, एंडीज पर्वत। एंडीज पर्वत से जो इक्वाडोर वाला क्षेत्र, यहां पर कौन सा क्षेत्र है, इक्वाडोर।
तो इक्वाडोर से एक मरानोन नदी निकल कर आती है और इक्वाडोर से एक उकायली नदी निकलती है। ये दोनों नदियां इक्विटोस में, इक्वाडोर में मिलती हैं। उसके बाद ये नदी क्या कहलाती है? अमेजन। अमेजन नदी में लेफ्ट साइड से, तो अगर इसका डायरेक्शन इस साइड है तो ये नदी क्या कहलाएगा? इसका लेफ्ट, और ये कहलाएगा इसका राइट हैंड। तो ये बायां तट कहलाएगा और ये क्या कहलाएगा? इसका दायां तट। तो यहां पर अगर देखा जाए तो बाएं तट में सबसे बड़ी जो नदी मिलती है वो है आपकी नेग्रो नदी। तो नेग्रो इसके बाएं तट की सबसे बड़ी नदी है, इसी को काली नदी के नाम से भी जाना जाता है। क्या बोलते हैं इसको? काली नदी, ब्लैक वाटर, काला जल, मतलब काली नदी का मतलब है यहां पर ब्लैक वाटर, तो इसको क्या बोला जाता है? ब्लैक वाटर रिवर। और ये ब्लैक वाटर रिवर की अगर हम बात करें नेग्रो की, तो इस नेग्रो की बात की जाए, कौन सी नदी की? नेग्रो की। तो नेग्रो नदी को ब्लैक वाटर रिवर कहा जाता है और ये आपका सबसे बड़ा रामसर स्थल भी है। तो ये क्या है आपका रामसर स्थल में भी शामिल है। तो यहाँ पर सबसे बड़ा नेग्रो में black white black water river में क्या बना हुआ, विश्व का सबसे बड़ा रामसर स्थल बना हुआ है। तो यहाँ पर रामसर स्थल याद रखेंगे ब्राजील का, कहाँ पर है? इसी नेग्रो नदी पर है। दूसरी चीज यहाँ पर इसी नेग्रो की एक सहायक नदी है जिसका नाम है ब्रांको। तो ब्रांको किसकी सहायक नदी है? नेग्रो की। इस नेग्रो नदी और अमेजन नदी, यहां पर हम देखेंगे अमेजन जो नदी है, तो अमेजन नदी और नेग्रो नदी का जो मिलन स्थल है तो उसे कहा जाता है मनौस। अब मनौस की अगर हम बात करें, मनौस पूरे विश्व स्तर पर रबर उत्पादन के लिए फेमस है। तो मनौस किस चीज के लिए फेमस है? रबर उत्पादन के लिए फेमस है। इसके अलावा लेफ्ट राइट हैंड से अगर कुछ नदियों की बात किया जाए तो इसमें एक नदी मिलती है जुरा, एक नदी मिलती है जुरुआ, दूसरी नदी है पोरुस। इसकी सबसे बड़ी अगर नदी पूछी जाए तो सबसे बड़ी नदी का नाम है मडीरा। तो राइट हैंड में सबसे बड़ी नदी का नाम क्या कहलाएगा? मडीरा। और लेफ्ट में सबसे बड़ी नदी का नाम क्या है? निग्रो नदी। इसके अलावा जुरुआ नदी, पोरुस नदी, मडीरा नदी, इसके अलावा यहाँ पर तापाजोस नदी और एक मिल जाएगी झिंगू नदी। तो ये इसके राइट हैंड की नदियां, नेग्रो लेफ्ट हैंड की नदी है। इसी पूरे अमेजन बेसिन में जो वनस्पति पाई जाती उसको कहा जाता है सेलवास। इसी सेलवास वनस्पति को कहा जाता है अमेजन के वर्षा वन। तो यहां पर किस प्रकार की वनस्पति पाई जाती है? सेलवास वनस्पति पाई जाती है। इसी सेलवास वनस्पति के ऊपर अगर हम वेनेजुएला में जाते हैं तो वेनेजुएला में ओरिनोको बेसिन में जो वनस्पति पाई जाती है उसको कहते हैं लानोस। तो लानोस के मैदान कहाँ पाए जाते हैं? वेनेजुएला में, अमेजन नदी के ऊपर वाले हिस्से में। और इसी सालवास के नीचे का जो बेसिन उसको कहते हैं कंपोज।
ब्राज़ील में ही एक मैदान मिलते हैं कंपोस, और कंपोस के नीचे अर्जेंटीना में जाएंगे तो वहां पर मिलेगा आपको पंपास। तो ब्राज़ील दक्षिणी अमेरिका में चार मैदान याद रखना है। सबसे पहले लानोस का मैदान मिलता है, फिर सेलवास का मैदान, फिर कंपोस का मैदान, और दक्षिण में जाते हैं तो पंपास। लेकिन यहाँ पर अभी इतना याद रखना कि सेलवास के उत्तर में वेनेजुएला में लानोस के मैदान हैं और पंपास के दक्षिण में कंपोस और सेलवास के दक्षिण में कंपोस और पंपास के मैदान हैं। पूरा अमेजन बेसिन किस चीज़ के लिए फेमस है? यहाँ पर मनौस रबर के उत्पादन के लिए फेमस है। इसी में हम बता चुके हैं उत्तर में गोयना हाईलैंड, पश्चिम में एंडीज पर्वत है और इधर आपकी गोयना उच्च भूमि है। इसी गोयना उच्च भूमि से एक नदी निकलकर जाती है टोकेंटिस, और टोकेंटिस की एक सहायक नदी है पारा। टोकेंटिस और पारा नदी के संगम के पास, मुहाने के पास, यहाँ पर अमेजन नदी का मुहाना है। किस महासागर में होगा? अटलांटिक महासागर में। तो अटलांटिक महासागर में इन नदियों का मुहाना है। अमेजन नदी के मुहाने के पास में ही यहाँ पर एक जगह है जिसका नाम है बेलम। तो बेलम की अगर हम बात करें तो बेलम यहाँ पर याद रखना है कि ये रबर के निर्यात के लिए फेमस है। तो रबर का जो उत्पादन है, तो रबर का सबसे बड़ा उत्पादन क्षेत्र कौन सा है? मनौस, और रबर के निर्यात के लिए फेमस है आपका बेलम। तो ये पूरी कहानी होती है आपकी अमेजन बेसिन की, जो विश्व का सबसे बड़ा बेसिन और विश्व की दूसरी सबसे लंबी नदी। तो लंबाई में अगर हम बात करें तो नील नदी के बाद इसका दूसरा स्थान आता है, और क्षेत्रफल में बात करें तो ये विश्व में सबसे प्रथम स्थान पर आती है। विश्व में सबसे अधिक सहायक नदियां भी सेलवास के अंदर मिलती हैं या अमेजन बेसिन के अंदर आपको मिलती हैं। तो ये कहानी थी दोस्तों आपकी अमेजन नदी से जुड़ी और अमेजन वर्षा वनों से जुड़ी हुई कहानी। हम ब्राज़ील के बारे में नहीं पढ़ा अभी, ठीक है, ब्राज़ील हम डिटेल से बाद में पढ़ाएंगे। यहाँ पर एक न्यूज़ और मैंने बताई थी कि पेरिस में क्या किया जा रहा है। तीन पेरिस के जो तीन नज़दीकी शहर हैं उनकी उड़ानें बंद कर दी गई हैं ताकि लोग ट्रेन से यात्रा करें। खबर को समझे जरा, पेरिस के तीन शहरों की उड़ानें बंद की गई ताकि लोग ट्रेन से जाएं और कार्बन उत्सर्जन घटे। तो प्रयास किया जा रहा है कि किसी तरीके से कार्बन उत्सर्जन की मात्रा में कमी आएगी और उसके लिए क्या किया गया, तीन शहरों की फ्लाइटें बंद कर दी गई और वहां पर नए रूटों का विकास किया जा रहा है। तो यहां पर हमें देखना है कि ये कौन-कौन से शहर हैं। तो सबसे जो प्रमुख शहर है वो है पेरिस। तो सबसे प्रमुख शहर की बात करेंगे पेरिस, जो फ्रांस की राजधानी भी है। अभी डिटेल से सारे शहरों के बारे में बताऊंगा। इसी में एक शहर मिलता है नांटिस या नैंटेस भी बोला जाता है, एक शहर है बोर्डियक्स और एक है टोलास, टोलेसे भी बोलते हैं इसको, टलाउस भी बोला जाता है, टलाउस, और एक शहर है यहाँ पर भूमध्य सागर के तट पर मार्शली, और एक शब्द है यहाँ पर नीस, और एक शहर यहाँ पर मिलेगा आपको लियोन। इसी के ऊपर डायरेक्ट हम जा सकते हैं दो घंटे में कहाँ पर, लंदन। तो ये कुछ आसपास के शहर हैं किसके, पेरिस के, जहाँ की ट्रेन की दूरी मात्र दो से चार घंटों में पूरी की जा सकती है। इसीलिए यहाँ की उड़ानों को बंद करके यहाँ पर क्या प्रयास किया जा रहा है कि बाई ट्रेन यहाँ पर यात्राएं की जाएं जिससे कार्बन उत्सर्जन में कमी आए। तो ये तो ये न्यूज की बात हो गई, लेकिन इसी न्यूज के साथ हमें ये पूरे फ्रांस के बारे में समझ लेना है कि इसकी कैपिटल क्या है, और जितने भी शहर यहाँ पर बताए गए ये सारे ही औद्योगिक शहर हैं, महत्वपूर्ण शहर हैं, सभी के बारे में हम जानते हैं। तो फ्रांस की बात करें तो फ्रांस यहाँ पर आप देखेंगे किस तरीके से इसके क्षेत्रों में कम ज़्यादा होता रहा, तो वो चीज़ें आपको याद रखनी नहीं है, बिल्कुल थोड़ा बहुत समझ लेंगे। प्रेसिडेंट की बात की जाए यहाँ के तो प्रेसिडेंट है यहाँ पर, ठीक है ना, तो फीमेल प्रेसिडेंट, लेडी प्रेसिडेंट। तो लेडी प्रेसिडेंट की बात की जाए यहाँ पर वो है आपकी एलिजाबेथ बॉर्ने। तो एलिजाबेथ बॉर्ने यहाँ की प्रेसिडेंट है फ्रांस की। और अगर प्राइम मिनिस्टर की बात की जाए तो वो है आपके एमेनुअल मैक्रॉन। तो एमेनुअल मैक्रॉन प्रेसिडेंट है और एलिजाबेथ बॉर्न यहाँ पर क्या है, sorry Emmanuel Macron prime minister हैं और एलिजाबेथ बॉर्न क्या है यहाँ की प्रेसिडेंट हैं। और राजधानी आप जानते हैं इसकी क्या है, पेरिस है। बाकी की बातें हम आगे करते हैं। ये है दोस्तों फ्रांस। तो फ्रांस की सबसे पहले सीमा को समझ लेते हैं। तो ये फ्रांस की सीमा किन किन देशों को टच करती है, तो फ्रांस की सीमा सबसे पहले यहाँ पर टच करेगी बेल्जियम को, दूसरा यहाँ पर छोटा सा टच करेगी लग्जमबर्ग को, और लग्जमबर्ग के बाद यहाँ पर पूरी सीमा टच कर जाती है जर्मनी को। जर्मनी के बाद इस साइड सीमा दोस्तों टच कर जाती है यहाँ तक आपकी स्विट्जरलैंड को, और स्विट्जरलैंड के बाद यहाँ पर सीमा टच करती है इटली, और थोड़ी सी सीमा यहाँ पर मोनाको को। तो Monaco, Italy, Switzerland, Luxembourg, Belgium, इन सभी से इसकी सीमाएं टच करती हैं। इधर की साइड जाएं तो इसकी सीमा इस प्रायद्वीप के साथ भी टच करती है जिसमें आपका देश आता है स्पेन। तो स्पेन की सीमा और इन दोनों देशों की सीमा पर एक पर्वत है जिसको कहा जाता है पायरनीज पर्वत। तो पायरनीज पर्वत इन दोनों देशों की सीमा पर बना हुआ है और इसी पर्वत पर एक दोस्त देश है जिसका नाम है अंडोरा देश। तो पायरनीज दोनों देशों की सीमा पर है। तो एक तरफ देखेंगे इसकी सीमा पड़ोसी देशों के साथ टच करती है, एक तरफ इसकी सीमा अटलांटिक महासागर को टच करेगी और एक तरफ इसकी सीमा भूमध्य सागर को टच करेगी। तो ये अटलांटिक महासागर, भूमध्य सागर, Spain, Italy, Switzerland, Germany, Luxembourg और बेल्जियम आदि देशों को स्पर्श करता है। तो इसका मतलब ये एक स्थल अवरुद्ध देश नहीं है, जलीय देश है, तटीय देश है, जिसकी दोनों तरफ की सीमाएं समुद्र को टच करती हैं। तो दो तरफ समुद्र को टच करता है, दो तरफ पड़ोसी देशों को स्पर्श करता है। अब यहाँ पर कुछ चीजों को समझा जाए तो सबसे पहले बात करते हैं फ्रांस की राजधानी पेरिस।
तो फ्रांस की राजधानी पेरिस की बात करें तो पेरिस यहाँ पर देखें तो पेरिस फ्रांस की राजधानी सबसे अधिक जनसंख्या, तो पॉपुलेशन में अगर हम जाएं तो जनसंख्या में अगर हम जाएं तो जनसंख्या में फर्स्ट नंबर किसका आता है? पेरिस का, फैशन इंडस्ट्री के नाम से जाना जाता है। दूसरा क्वेश्चन आता है कि पेरिस किस नदी के तट पर, यहीं से एक नदी जाती है जो इस ली हावरे बंदरगाह के पास में जाती है, इस नदी का नाम है सीन नदी। तो पेरिस की राजधानी, सॉरी फ्रांस की राजधानी पेरिस किस नदी के तट पर है? सीन नदी के तट पर है। और सीन नदी क्या करती है? फ्रांस से निकलने के बाद English चैनल में ली हावरे बंदरगाह के पास में गिर जाती है। इसके बाद कुछ और शहरों के बारे में जैसे चर्चा हुई थी, जैसे एक शहर हुआ था आपका नांटिस। तो नांटिस की बात करें तो नांटिस में एक नदी है, तो यहां पर भी एक नदी प्रवाहित होती है जिसका नाम है लॉयरे नदी। तो लॉयरे नदी की बात की जाए तो लॉयरे नदी के मुहाने पर स्थित है नांटिस। अगर नांटिस की बात करें तो ये पेपर उद्योग के लिए फेमस है, पेपर इंडस्ट्री के लिए फेमस है। किसके लिए फेमस है? पेपर उद्योग के लिए फेमस है। तो पेरिस सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर है। नांटिस की बात करें तो ये पेपर इंडस्ट्री के लिए फेमस है। इसके नीचे एक शहर की हमने बात की थी बॉर्डियक्स की। तो बॉर्डियक्स की बात करें तो यहाँ पर भी दोस्तों एक नदी प्रवाहित होती है, इस नदी का नाम है जरोन नदी। कई जगह गोरोन लिखा रहता है, जरोन नदी। तो जरोन नदी के तट पर क्या स्थित है? बॉर्डियक्स, जो वाइन इंडस्ट्री के लिए प्रसिद्ध है। तो ये किस चीज के लिए फेमस है? वाइन इंडस्ट्री के लिए फेमस है। इसके बाद अगर हम बात करें टलाउस की, अगर हम टलाउस की बात करें तो टलाउस यहां पर याद रखना जनसंख्या की दृष्टि से फोर्थ नंबर पर आता है और प्रमुख शहर है, और ये फूड मतलब खाने के लिए, फूड स्ट्रीट के लिए सबसे ज़्यादा फेमस है। सब फ्रांस के अंदर सबसे अगर अच्छा खाना मतलब खाने में जो फेमस क्षेत्र है वो है आपका टलाउस, ठीक है। तो टलाउस को याद रखेंगे, जनसंख्या में चौथा स्थान आता है, फर्स्ट स्थान किसका है? पेरिस का। इसके बाद एक शहर की हमने चर्चा की थी मार्सली। तो मार्सली की अगर हम बात करें तो ये भूमध्य सागर के तट पर स्थित, ये जरूर याद रखना कि मार्सली कहां पर स्थित है, भूमध्य सागर के तट पर। तो फ्रांस में सबसे अधिक जनसंख्या है पेरिस में, और अगर पॉपुलेशन में सेकंड किसी का स्थान आता है तो वो सेकंड स्थान आता है किसका? मार्सली का। तो जनसंख्या की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा शहर कौन सा है? मार्सली, ठीक है। इसको फ्रांस का दूसरा पेरिस भी कहा जाता है। तो पेरिस की तरह अधिक जनसंख्या होने के कारण और फैशन इंडस्ट्री के लिए प्रसिद्ध होने के कारण इसको फ्रांस का दूसरा पेरिस कहा जाता है। और भूमध्य सागर के तट पर स्थित फ्रांस का सबसे बड़ा शहर है। भूमध्य सागर के तट पर स्थित फ्रांस का सबसे बड़ा शहर है। इसके अलावा अगर देखा जाए, हाँ ये पूछा जाएगा कि ये किस नदी के तट पर स्थित है। स्विट्जरलैंड में एक पर्वत हमने पढ़ा होता है आल्प्स पर्वत, जो एक वलित पर्वत का उदाहरण है।
इस आल्प्स पर्वत की चर्चा हम कभी डिटेल से करेंगे। आल्प्स पर्वत से एक नदी निकलती है जो इस लियोन शहर से होते हुए इस मार्सली के पास में गिर जाती है। मार्सली बिल्कुल नहीं है लेकिन पास में स्थित है। इस नदी को कहा जाता है रॉन नदी। तो सीन नदी का मुहाना आप देख रहे हैं किस साइड जा रहा है, लॉरेज रॉन नदी के मुहाने किस साइड है। तो फ्रांस की एकमात्र नदी जिसका मुहाना भूमध्य सागर में है, इस नदी का नाम क्या है? रॉन नदी। और इसी रॉन नदी पर दो शहर हैं, एक है आपका लॉइन शहर और दूसरा है आपका मार्सली। तो मार्सली जनसंख्या में दूसरे स्थान पर है। अगर लॉइन की बात करें तो ये पॉपुलेशन में, पॉपुलेशन में तीसरे स्थान पर है और इसको फ्रांस की सिल्क सिटी के नाम से जाना जाता है। क्या कहा जाता है इसको? फ्रांस की सिल्क सिटी के बारे में जाना। तो लॉइंस क्या है? फ्रांस की सिल्क सिटी, पॉपुलेशन में तीसरा स्थान है और ये पॉपुलेशन में दूसरा स्थान है, पेरिस का फर्स्ट स्थान है और टलाउस का पॉपुलेशन में चौथा स्थान है। तो ये चार बड़े शहरों के बारे में आप याद रखेंगे। इसके अलावा एक शहर की चर्चा हमने और की थी, नीस। तो यहीं पर एक शहर और मिल जाता है, नीस। ठीक है, तो नीस की अगर हम बात करें तो ये भूमध्य सागर के तट पर स्थित दूसरा सबसे बड़ा शहर है। किसके अकॉर्डिंग जाएगा? तो दूसरा बड़ा शहर मार्सली है और भूमध्य सागर के तट पर स्थित सबसे बड़ा शहर है। और भूमध्य सागर के तट पर स्थित दूसरा सबसे बड़ा शहर कौन सा आ जाएगा? नीस। इस तरीके से ये सारी चीजें हमें फ्रांस की याद रखनी है। इसी में अल्प्स पर्वत से एक नदी निकलकर जाती है जो इसी फ्रांस और जर्मनी की सीमा पर प्रवाहित होते हुए आगे चली जाती है। इस नदी का नाम है राइन, विश्व की सबसे व्यस्त नदी। कभी डिटेल से इसकी चर्चा करेंगे। राइन नदी सिर्फ यहाँ पर इसलिए पढ़नी है कि यहाँ पर राइन नदी क्या करती है, जर्मनी और फ्रांस के बीच में सीमा बनाती है। तो फ्रांस का यहाँ पर एक पर्वत है, फ्रांस का एक पर्वत है जिसको कहा जाता है वॉसजेस पर्वत। तो फ्रांस के वॉसजेस पर्वत और एक इस साइड है जर्मनी का पर्वत जिसको कहा जाता है ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत। तो नदी की हम बात नहीं कर रहे, सिर्फ हमें फ्रांस में एक पर्वत देखना है जिसका नाम है वॉसजेस पर्वत। तो इसी वॉसजेस पर्वत की अगर हम बात करें तो फ्रांस के वॉसजेस पर्वत और जर्मनी के ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत के बीच में जो नदी प्रवाहित होती है उसे क्या कहा जाता है? राइन नदी। और ये यहाँ पर एक भ्रंश घाटी का निर्माण करती है। तो हम ये कह सकते हैं कि वॉसजेस और ब्लैक फॉरेस्ट भ्रंश घाटी के दोनों तरफ स्थित पर्वत हैं और ये दोनों ही ब्लॉक पर्वत के उदाहरण हैं। ठीक है, तो ये चीजें याद रखेंगे। इसके अलावा अगर और चीजों की बात की जाए तो यहाँ पर तो फ्रांस के ऊपर ही यूनाइटेड किंगडम की सीमा स्टार्ट हो जाती है। तो फ्रांस और यूनाइटेड किंगडम को विभाजित करने वाली यहाँ पर एक जल संधि है।
तो इस जल संधि को कहा जाता है डोवर जल संधि। ठीक है, यहाँ और लिख दे रहे हैं, क्या नाम है इसका? डोवर जल संधि। तो डोवर जल संधि क्या करती है, इसके ऊपर है उत्तरी सागर, तो उत्तरी सागर को English चैनल से जोड़ने का काम करती है और फ्रांस को यूके से विभाजित करती है। तो इस प्रकार से दोस्तों याद रखना है आपको फ्रांस की सारी कहानी, सारे महत्वपूर्ण शहर जो समाचार पत्रों में आए हुए थे, तो हमें वही चीजों को पढ़ना है जो खास तौर पर समाचार पत्रों में दिया रहता है। इसी के नीचे फ्रांस का एक द्वीप दिया हुआ कॉर्सिका, तो कॉर्सिका भी किस देश का द्वीप है? फ्रांस का। कॉर्सिका के नीचे एक द्वीप और है सार्डिनिया, जिस पर इटली का अधिकार है। तो कभी भूमध्य सागर पर मौका मिला तो पूरी डिटेल से चीजें पढ़ाएंगे। तो अभी फ्रांस की बात आई थी तो फ्रांस की सारी चीजों के बारे में हमने बता दिया और उन्हीं शहरों के बारे में हमने स्टडी किए जो मुख्यतः आपके समाचारों में आए हुए। ठीक है, आज के प्रश्न की अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्वेश्चन है, अमेजन नदी बेसिन के संदर्भ में असत्य कथन है, यह विश्व में दूसरी सबसे लंबी नदी है। ये बिल्कुल सही बात है। विश्व की सबसे लंबी नदी की बात की जाए तो लंबी नदी का नाम आता है नील नदी, और बड़ी नदी में आता है किसका नाम? अमेजन नदी का। तो ये विश्व की दूसरी लंबी नदी है। इसके दाहिने तट की प्रमुख नदी नेग्रो। मैंने अभी आपको बताया था कि अमेजन नदी की दो प्रमुख नदियां हैं, एक इधर से आती है जिसका नाम है नेग्रो और एक इस साइड से मिलती है जिसका नाम है मडीरा। तो अगर आप प्रवाह को देखेंगे तो प्रवाह इस साइड जाता है, तो ये होगा आपका लेफ्ट हैंड और ये होगा राइट हैंड। तो इसका मतलब दायां आपका इस तरफ होगा और बायां इस तरफ होगा। तो कोटेशन में जो दिया हुआ है वो ये लिखा हुआ है, इसके दाहिने तट की प्रमुख नदी नेग्रो है। तो नेग्रो इसके दाएं तट की नहीं बल्कि बाएं तट की प्रमुख नदी है। तो बाएं तट की प्रमुख नदी का नाम है नेग्रो, दाएं तट की नदी का नाम है मडीरा। ये कोटेशन गलत है। इसके उत्तर में गुआना उच्च भूमि, ये बिल्कुल सही है। पश्चिम में एंडीज पर्वत, ये भी सही है। दक्षिण में ब्राजीलियन उच्च भूमि का विस्तार है, ये कोटेशन भी कहीं ना कहीं सही है। अमेजन वनों को वर्षा वनों की संज्ञा दी जाती है, तो इन्हीं को विश्व के फेफड़े और वर्षा वन के नाम से जाना जाता है। तो ये कोटेशन भी सही है। तो इसका मतलब केवल एक कोटेशन हमारा गलत है, वो है सेकंड। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग जाएंगे तो one and two, two and three, two three and four और ओनली टू। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा डी दिल्ली, कि केवल दो यहाँ पर आपका कथन असत्य, क्योंकि क्वेश्चन क्या पूछा गया था, असत्य कथन के बारे में पूछा गया था। ठीक है, अभ्यास प्रश्नों की बात की जाए, यहाँ पर अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से विश्व की सबसे लंबी नदी है, तो कमेंट बॉक्स में इसका आप आंसर देंगे। ठीक है, दूसरा दिया है इनमें सम्मिलित नहीं है, Orinoco basin USA, Amazon basin selvas, Parana basin llanos, Amazon basin pampas. तो कौन सा यहाँ पर सम्मिलित नहीं है, तो कमेंट बॉक्स में इसका आप आंसर देंगे। तो इसी के साथ ये वाला टॉपिक आपका खत्म होता है। धन्यवाद।